मैं आज पूरी कैलकुलेशन करके आप सब के सामने लाया हूँ मई 2022 में लास्ट दफा तेल की कीमतों में केंदर सरकार ने बदलाव किया था मई 2022 और एक्जेक डेट बताओं तो 21 मई 2022 उससे लेकर आज तक 305 दिन बीच चुक है मई 2022 में कच्चे तेल की कीमत थी 109.5 डॉलर प्रती बेरल यह आकड़ा सिरफ और सिरफ भारत सरकार के वेब साइट से निकालावा आकड़ा है और मार्च 20 मतलब परसू कच्चे तेल जो भारत खरीद रहा है उसकी कीमत हो जाती 70.69 डॉलर प्रती बेरल अगर हम इसको बेरल और डॉलर को रुपिय और बेरल को लिटर में कनवर्ट कर दें तो आपको जानके आश्चरी होगा कि मई 2022 में भारत सरकार कच्चा तेल 53.45 पैसे प्रती लिटर में खरीद रही थी यह भी सरकारी आकड़ा है और मार्च 2022 में भारत सरकार कच्चा तेल 36.68 पैसे प्रती लिटर में खरीद रही है हम यह कहीं नहीं रहें सरकार से यह अगर उम्मित करें कि वो exercise duty कम कर देगी मोधी सरकार में वो संवेदना है ही नहीं पर जो घटत हुई है 16.75 पैसे प्रती लिटर की there is a reduction of 16.75 पैसा पर लिटर और हम यह नहीं कहरें मोधी जी कि आप exercise duty को कम करो हम कहरें जो कच्चे तेल की कीमतों में पिछले 305 दिनों में 16.75 पैसे प्रती लिटर की कमी हुई है वो देश के लोगों को क्यों नहीं मिल रही है यही हम आज यही इसी मुद्दे पर हम आज प्रैस वारता करने आए है अगर कच्चे तेल की कीमतों का फाइदा देश वांसियों को मिल जाए तो आज रात 12 बजे से 16.75 पैसे प्रती लिटर पैट्रोल और 16.75 पैसे प्रती लिटर डीजल में कमी आ जाए exercise duty का जो लूट चलू है वो चलू रखने के बावजूद उसमें कमी की उम्मीद नहीं कर रहे है मोदी जी हमें पता है वो नहीं करो गया पर यह कच्चे तेल जो आपको फाइदा मिल रहा है वो देश वासियों को क्यों नहीं दे रहे यह कैसी partnership आपने देश के लोगों के साथ मोदी जी खोली है जहाँ पे profit आपका और जब loss हो जाए तो वो loss देश वासियों का यह कैसी आपने partnership फ़र्ण खोल दी लोगों के साथ